आयोत्या में भगवान राम के मंदिर को लेकर दश्कों तक चले विवाद का अंत हो चुका है। एक लंबी कानूनी लड़ाई के बाद देश की सबसे बड़ी अदालत ने भी मान लिया कि विवादत स्थल भगवान राम की जन्म भूमी है और वहां मंदिर बनाने की हरी छंडी दे दी। दश्कों चली अदालती जंग में भी सामने नहीं आया था। भगवान की भूमी पर फिर मिले मंदिर के निशान। राम जन्म भूमी से मिले मंदिर के अंदेखे निशान। पहली बार सामने आये मंदिर के वो सबूत जो आदालत तक नहीं पहुँचे। उत्तर प्रदेश का योध्या जितना भगवान श्री राम की जन्म भूमी के लिए मशूर है उत्रा ही ये शहर जन्म भूमी के विवाद के लिए भी पहचाना जाता है। भगवान की जन्म भूमी को लेकर कई देशक तक चले विवाद के बाद आखिरकार भगवान श्री राम का मंदिर बनाने का रास्ता साफ हो। अदालत ने तमाम सबूतों को देखने के बाद खोला। और जब मंदिर बनाए जाने का काम चल रहा है तो इस जगह से ने ने सबूत सामने आ रहा है। ये वो सबूत हैं जो दश्कों तक चली अदालत की जन्ग के दौरान भी सामने नहीं आये थे। लेकिन अब जब मंदिर बनाने के लिए इस इलाके की खुदाई हो रही है तो जमीन से इस जगह पर भव्य मंदिर होने की निशानिया मिल रही है। और आप जो निशानी सामने आई है तो हैरान करने माले। खुदाई में जो सबसे एहम चीज मिली है वो है ये शिवलिक। इसके लंबाई चार फिट ग्यारा इंच है। इसके साथ है देवी देवताओं की बहुत सी खंडित मूर्तिया। यही नहीं खुदाई में पुश्प, कलश और बहुत से पिलर भी मिलें। और कुछ महराब के पत्थर भी मिलें। इसके लावा साथ ब्लैक स्टोन के स्तंब भी खुदाई में सामने आई हैं। ब्लैक स्टोन के अलावा छै रेड स्टोन के स्तंब भी मिलें। भगवान राम की जन्म भूमी से मिलें इन सभी सबूतों को संचो कर रखा गया है। और उसे अयोध्या ट्रस्ट को सौप दिया गया। अनेक पत्थर के बलुआ पत्थर के नकाशिदार अंग हमको मिले हैं। और नीचे जाने पर एक शिवलिंग प्राप्त हुआ है। जो लगभग 4.11 इंच लंबा है और जिसकी परीदी 42 इंच की है। भगवान की जन्मभूमी पर मंदिर के सबूत उस वक्त मिले हैं जब पूरे इलाके का समतली करण किया जा रहा है। अभी ये खुदाई का काम जारी है इसलिए आने वाले वक्त में और भी इस तरह के सबूत मिल सकते हैं। तो राम जन्मभूम में खुदाई के दर्मियान कई अहम पत्थर मिले हैं। जो तमाम अपने प्राचीन ता को सिद्ध कर रही है। उसके साथ ही भगवान का स्यूलिंग भी अंदर मिला है। जो खुदाई है समतली करन के दर्मियान कई प्राचीन फूवे भी अंदर मिले हैं। राम मंदिर बनाने के लिए भूमी पूजन नहीं हो पाया है। भूमी पूजन के लिए वहाँ जमीन से मलबा हटाना ज़रूरी है। लॉक्डाउन की वज़स इस काम में देरी हो रही थी लॉक्डाउन में छूट मिलने के बाद यहां निर्मान कार्य शुरू किया गए सबसे पहले मंदिर के लिए एक चबूतरा बनानी की तयारी हो रही है इसके लिए जमीन को समतल किया जा रहा है यह काम 11 मईस से जारी राम रला विराजमान के पास एक खाई मौझूद है इस खाई के पास ही खुदाई के दोरान मंदिर के अवशेश मिले है मंदिर के निशानिया मिलने के बाद संत समाज काफी कुछ है मंदिर विर्मान से जुड़े इस साधूं का कहना है कि इन सबूतों से एक बार फिर साबित हो गया है कि इस जगे पर मंदिर ही था जिसे दोस्त किया गया कभी स्वानिंग काल भारत का था राम जनम हुमी जैसा कि मैं सुना हूँ और सभी लो जानते हैं कि महराजबी करमादीत ने भब मंदिर निर्मान कराया था जिसको दोस्त करकर के एक धाचा खड़ की गई थी तो उसका उसे से यह सब हो सकते हैं मंदिर निर्मान से जुड़े साद्मों का कहना है कि इन अविशेशों को सुरक्षित रखा जाएगा क्योंकि ये सुबूत हिंदू समाज के लिए गर्व की मिसाल है इसका समतली कराय जारा इस लाग डाउन में भी कि जिससे जल्दी से जल्दी जो पूर निर्धारी समय मिला है उसमें राम लेला मंदिर बिराज बन जाया और राम लेला उसमें बिराजमान हो जाया इसलिए एक कारी चल रहा है ये आनंद का भी सा है हम सब के लिए गवरों का भी सा है आयोध्या में भगवान श्री राम की जन्म भूमी से मिले इन सबूतों के सामने आने के बाद सियासी जंग भी तेज हो गई है राम मंदिर से चुड़े लोगों का कहना है कि इन निशानियों से साफ है कि भगवान श्री राम का मंदिर बनाने के रास्ते में रोड़े अटकाए गए और तश्कों तक चली लंबी लड़ाई बेमानी थी आयोध्या में राम जन्भुमी से मिले मंदर के निशानों ने एक बार फिर यहां पुरातत्व विभाग की हुई खुदाई और उसमें मिले सबूतों की याद ताजा कर दी जन्भुमी विवात के वक्त इस जगह पर पुरातत्व विभाग ने खुदाई की थी और उसे भी बहुत सी ऐसे निशानिया मिली थी उस वक्त पुरातत्व विभाग पर भी सवाल उठे थे अब इन सबूतों के सामने आने के बाद पुरातत्व विभाग की खोच पर एक बार फिर से मोहर लग गई लेकिन इसके साथ ही मंदर से जुड़ा सियासी घमासान का जिन्द भी एक बार फिर से बाहर आ गया सर्यू नदी के तट पर बसा ये शहर है अयोध्या इसकी सर्जमी पर भगवान श्री राम का एक भव्य मंदिर देखने का सपना करोणों लोग दशकों से देख रहे हैं और अब ये सपना धीरे धीरे हकीकत में बदल रहा है अयोध्या में मंदिर निर्मान के लिए चल रही खुदाई के दौरान मिले अब जो अवशेश सामने आए हैं वो एक बार फिर ये साबित कर रहे हैं कि इसी जगह पर कभी एक शांदार मंदिर जरूर रहा होगा इसलिए ये अवशेश काफी एहम भी माने जा रहे है अब जो सबूत सामने आए हैं वो दशकों तक चली अदालती जंग में भी निकल कर नहीं आये थे लेकिन राम जन्मभूमी परिसर में खुदाई के दौरान मंदिर से जुड़ी निशानिया पहली बार सामने नहीं आई हैं इससे पहले आदालत के आदेश पर इस जगह पर पुरा तत्व विभाग भी खुदाई कर चुका है उस खुदाई में भी ऐसे बहुत से सुबूत मिले थे जिससे ये साबित होता है कि इस जगह पर कभी न कभी एक मंदिर जरूर रहा होगा लेकिन ये पहली खुदाई नहीं थी इससे पहले भी यहां कई बार खुदाई की जा चुकी है सबसे पहले 1979 में बनारस हिंदू विश्विद्याले के किशोर नारायन ने इस जगह पर खुदाई करवाई इसके बाद 1975-76 में ASI के केके मुहम्मद ने यहां खुदाई की 1992 में पुरा तत्व विभाग के पूर्व निदेशक Y.D. शर्मा की टीम ने परिसर में खुदाई की इसके बाद 2003 में अदालत के आदेश पर पुरा तत्व विभाग की टीम ने यहां खुदाई की थी हर बार खुदाई के दौरान यहां बहुत से अवशेश मिलते रहें जिसके आधार पर अलग-अलग दावे भी किये जाते रहें लेकिन पुरा तत्व विद केके मुहम्मद की टीम ने जो खुदाई की उसमें इस जगे पर मंदिर होने के बहुत से अवशेश मिले बाद में केके मुहम्मद ने एक किताब भी लिखी केके मुहम्मद की मुताबिक उन्हीं खुदाई में हिंदू मंदिर के चौदर स्तंब मिले थे स्तंब के नीचे के हिस्से में इटो से बनाया हुआ आधार मिला था सभी स्थंब ब्लैक ब्लास्ट पत्थर से बने थे केके मुहम्मद के मुताबिक स्थंब के नीचे मंदिरों के पूर्ण कलश बने थे और उन्हें खुदाई के दौरान विश्नु हरी शिला फलक भी मिला था अपनी रिसर्च के आधार पर केके मुहम्मद पूरे दावे के साथ कहते हैं कि लाम जन्म भूमी पर बाबरी मस्जिद से पहले एक मंदिर था जो ने जब इसका एसकेवेशन जो हुआ था वो प्रफरसर बीबी लाल साब के अंडर में थे तो मैं भी उसी का एक मेंबर था और हम लोगों ने एसकेवेशन के लिए जब गया तो वो जो बाबरी मस्जिद था उसमें उसी टाइम में जो मंदिर का फौर्टीन पिलर्स थे राम जन्म भूमी पर मंदिर था या नहीं ये बहस दशकों तक चली अब जब अदालत ने इसका फैसला दे दिया है तो इस बहस पर फुल स्टाप लग गया था लेकिन मंदिर निर्मान के दौरान खुदाई में नए अवशेश मिलने के बाद राम मंदिर से जुड़ी बहस फिर से शुरू हो गई बीजेपी और कॉंग्रेस इस मुद्दे पर फिर भिड़ गया भारत तोडो गैंग जेनियू इनुशिटी ये ऐसे सारे तत्व है जो राम मंदिर का निरंतर विरोद कर रहे हैं उनके मुँपर ये जो अंदर से जमीन नई चीजे मिली हुए शीवलेंग मिला है इस्तम मिले हैं कलस मिले है जो मांगा ही नहीं है अभी तो विशए ही नहीं है ये इस बात के प्रतीका कि यहां राम मंदिर था बापरी मस्जिद राम जनम फूमी के मामले में सुप्रिम कोट के फैसला आने के बाद ना किसी सबूत की जरूरत है ना किसी बयान की जरूरत है राम मंदिर एक ऐसा मुद्दा है कि इसकी छोटी सी चिंगारी भी बहुत तेजी से भड़कती है अब जो निशानिया मिली है उसे लेकर भी यही हुआ शोले सिर्फ सियासत की दुनिया में ही नहीं उठे बलकि हिंदू और मुस्लिम संगठनों में भी बयान बाजे शुरू हो गई वहां पर राम का जन्मभूमी ही था और एक भप्य राम मंदिर वहां था जिसको गिरा करके आकरन ताउन ने मस्चिद का निर्माण कर आया था लेकिन कॉंग्रेस पार्टी हमेशा इस पर राजनिती कर रही थी राम जन्मभूमी से जुड़ी इस तरह की जुबानी जंग शायद ही कभी खत्म हो लेकिन फिलहाल सचाई यही है कि देश की सबसे बड़ी अदालत से यहां मंदिर निर्माण का रास्ता साफ हो चुका है और अब इंतजार उस मंदिर को देखने का है जिसके कलपना 1989 में विश्व हिंदू परिशद और राम जन्मभूमी नियास ने की थी और एक मॉडल बनाया था इस मॉडल के तहट अयोध्या में राम जन्मभूमी पर दो मंदिर बनेगा मंदिर की पूरब से पक्षिम की ओर लंबाई 268 फीट होगी वहीं मुख्य मंदिर की उत्तर से दक्षिन की ओर चड़ाई 140 फीट रहेगी मंदिर का शिकर 128 फीट उचा होगा मंदिर की पहली मंजिल में ही गर्भगरी होगा जहां राम लला विराजमान होगे पहली मंजिल में खंबो की उचाई 16 फीट 6 इंच होगी जबकि दूसरी मंजिल पर खंबो की उचाई 14 फीट 6 इंच हर मंजिल में 106 खंबे होंगे खंबो पर यक्ष यक्षिनियों की 16 मूर्तियां बनाई जाएंगी राम मंदिर में सफेद संगमर्मर की चौकट वाले कुल 24 दरवाजी होंगे मुख्य मंदिर के चारोर 10 फीट चौड़ा परिक्रमा मार्क बनेगा पूरा मंदिर जिस प्लैटफॉर्म पर बनेगा उसकी उचाई 8 फीट होगी मुख्य मंदिर के अगल बगल श्री राम से जुड़े लोगों के छोटे छोटे मंदिर होंगे इस कल्पना के आधार पर राम मंदिर का निर्मान अब शुरू हो चुका है और जल्द ही इसके पूरा होने की उम्मीद भी है क्योंकि मंदिर निर्मार से जुड़े सामान तो यहां बरसों से जमा किये जा रहे थे बस जरूरत अदलत की हरी जंडी की थी जो पहले ही मिल चुकी है